रियासतों का प्रदेश विंध्य प्रदेश। हुआ शुरू सफ़र रियासतों से तो ख़त्म हुआ सियासतदारों के दर पर। तो आज हम बात करेंगे उस शख्सियत से जिनका तारुफ न तो रियासतों से है और ना ही सियासतदारों से। सरकारी स्कूल से शुरू हुआ शिक्षा का सफ़र, इंजीनियरिंग से होता हुआ जा पहुंचा राजनीतिक गलियारों में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम दिल से में। आज हमारे साथ है Madhya Pradesh के रीवा जिले के प्रसिद्ध विधायक श्री राजेंद्र शुक्ल जी। नमस्कार राजेंद्र जी, आपका हमारे कार्यक्रम दिल से में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम आपसे आपके व्यक्तिगत जीवन के साथ आपकी जो पॉलिटिकल जर्नी है उसके बारे में बहुत सी बातें करेंगे, लेकिन शुरुआत करते हैं आपके व्यक्तिगत जीवन से।
धन्यवाद।
जैसे हम अगर आपके पिताश्री की बात करें तो वो बहुत बड़े व्यवसायी थे, लेकिन आपका कैसे राजनीति में आने का सफ़र शुरू हुआ? कोई राजनीतिक गुरु थे या आपने ऐसा सोच लिया था कि आप में को राजनीति में ही आना है?
देखिए, छात्र जीवन से ही मेरा रुझान राजनीति की ओर हो गया था, क्योंकि रीवा राजनीतिक रूप से बहुत ही जागरूक इलाका है और वहाँ की जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स थी वो भी बहुत चर्चा का विषय रहती थी।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो उन दिनों में ही राजनीति में मेरा काफ़ी रुचि जागृत हो गई थी और दूसरों के चुनाव में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना और बाद में इंजीनियरिंग कॉलेज के जब छात्र राजनीति में कई लोगों के साथ सक्रिय रहने के बाद जब लोगों ने ये मांग की कि अब मुझे ही चुनाव लड़ना चाहिए, तो एक दो बार तो मैंने अपने को बचाने की कोशिश की, लेकिन बाद में फिर मैं चुनाव लड़ा और छात्र संघ का अध्यक्ष भी रहा।
हम्म, हम्म। जी।
पढ़ाई पूरी हुई, इस दिशा में आगे बढ़ता चला गया।
हम्म, हम्म। जैसे आप 86 में कॉलेज में प्रेसिडेंट रहे, फिर आप 2003 में पहली बार विधायक बने, तो जो 86 से 2003 का जो एक पीरियड था, तो उसमें और क्या आपके राजनीतिक जीवन में क्या उथल-पुथल हुई, क्या हुआ, किस तरीके से आपने मतलब फुल टाइम फिर आप राजनीति में आप आ गए?
नहीं, 86 में इंजीनियरिंग पास करने के बाद इस दौरान जितने भी चुनाव हुए उसमें टिकट मुझे भी मिले, मैं भी चुनाव लड़ूँ इसकी कोशिश मैं करता रहता था। लेकिन अंततः 98 में मुझे पहली बार Bharatiya Janata Party से चुनाव लड़ने का मौका मिला और बारह तेरह सौ वोटों से मैं चुनाव हार गया था। तो एक बार तो मुझे ऐसा लगा कि शायद राजनीति में मेरा आगे बढ़ने का योग नहीं है और मैं गलत दरवाज़ा खटखटा रहा हूँ, और एक संकल्प किया कि अब 2003 का जब चुनाव होगा तो Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा वोटों से चुनाव जीतेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
ये संकल्प मैंने किया था और वास्तव में जब 2003 का चुनाव हुआ तो पार्टी ने मुझे फिर से दोबारा टिकट दिया और छप्पन हज़ार वोटों से मैं चुनाव जीता। उस समय वो Madhya Pradesh में यदि वोट औसत की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा था।
हम्म, हम्म।
आदरणीय बाबूलाल गौर जी चौंसठ हज़ार से जीते थे, लेकिन भोपाल में चार लाख से ज़्यादा वोटर थे और मैं छप्पन हज़ार से जीता था।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
रीवा में सवा दो लाख वोटर थे। तो उस रेशियो में यदि आप देखें Madhya Pradesh सबसे ज़्यादा मिले।
हम्म, हम्म। उस रेशो में देखें तो नंबर ऑफ वोट्स आपको ज़्यादा मिले। जी।
तो ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि यदि संकल्प किसी बात का कर लिया जाए तो वो पूरा होता है, यदि उसके लिए प्रयास किया जाए।
जी। बिल्कुल।
तो इस तरह से 2003 में मैं पहली बार विधायक बना और छः महीने बाद ही उमा जी मुख्यमंत्री थी तो मैं मंत्री भी बन गया।
जी।
हालांकि लोगों को आश्चर्य हुआ कि पहली बार जीतने के बाद मंत्री कैसे बन गए।
हाँ, क्योंकि पहली बार बनते ही मोस्ट ऑफ the लोगों को चांस नहीं मिलता है, लेकिन आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी।
हाँ, पहली बार, हाँ, फिर 2008 में चुनाव दूसरी बार जीता, तो उसके बाद से 2018 तक लगातार।
तो ये जो इतना लंबा सफ़र रहा, आपने राजनीति में आप बहुत सक्रिय रूप से रहे भी, लेकिन अब जो आप चौथी बार आप विधायक बने हैं, तो इस समय आपको सियासत में जगह नहीं मिली, तो उसका कुछ दर्द आपको होता है कि हमें जीत तो आए लेकिन अभी हमें मंत्री पद नहीं मिल पाया, बल्कि पहले आप पहली बार जीते थे लेकिन आप मंत्री पद तक पहुंच गए थे।
हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि आदमी कुछ नहीं किया होता है तो मौका मिल जाता है, और कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत कुछ करने के बाद भी मौका नहीं मिलता है। इसी को डेस्टिनी कहते हैं।
बिल्कुल।
तो इसलिए मुझे उसका फ़र्क नहीं पड़ता है। Bharatiya Janata Party की सरकार बन जाने के बाद, शिवराज सिंह जी के मुख्यमंत्री बनने जाने के बाद, जो भी मंत्री हैं वो सब हमारी पार्टी के लोग हैं और सभी से हमारे बड़े अच्छे संबंध हैं। तो इसलिए जहाँ तक क्षेत्र के विकास का और जनता के कल्याण का सवाल है, उसमें कहीं कोई अवरोध नहीं आना है।
बिल्कुल, ये इसीलिए कहा जाता है कि जिससे मंजिल हासिल की जाती है वो आपने प्रूव करके दिखाया। और कई विभाग के आप मंत्री रहे हैं, वन वन मंत्री भी रहे हैं, आप ऊर्जा मंत्री भी रहे और सोलर एनर्जी के भी मंत्री रहे। इसमें आपने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, लेकिन फिर भी जैसे कहते हैं कि हमारा एक पसंदीदा विभाग होता है जिसमें हम हमारा एक विज़न होता है और हम बहुत अच्छे से उसको कर पाते हैं। तो ऐसा आपका कौन सा विभाग रहा है कि उसमें आप मंत्री पद रहे और आपने उसको बहुत अच्छे से फ्लोरिश किया, बहुत अच्छे से उस पर काम किया?
देखिए, जैसा कि अभी आपने कहा कि वन मंत्री, उसके पहले मैं आवास पर्यावरण मंत्री भी रहा, खनिज मंत्रालय मेरे पास रहा, ऊर्जा और नवीन और नवकरणीय ऊर्जा भी मेरे पास रहा है।
नवीकरणीय ऊर्जा, जी।
लेकिन ऊर्जा विभाग में मैं सात साल मंत्री रहा और उस समय एक बहुत बड़ी चुनौती थी। मुझे याद है जब मुख्यमंत्री जी ने मुझसे कहा था कि मैं वन मंत्री था कि अब आपको ऊर्जा का काम देना है, चुनौतीपूर्ण काम करने के लिए ही हम लोग बने हैं, इस चैलेंज को स्वीकार करना है और बिजली कटौती के कलंक को मिटाना है। तो मैंने कहा फिर जैसा आपकी आदेश होगा वैसा काम करेंगे। और फिर वो भोपाल आए और उसी दिन रात को ऑर्डर जारी हो गया कि ऊर्जा मंत्रालय मुझे आवंटित किया गया। और उसके बाद हम लोगों ने जो रिपोर्ट सबमिट की तो मैं मुख्यमंत्री जी की इस बात के लिए मैं उनका सम्मान करता हूँ कि उन्होंने वो सारी व्यवस्थाएं की, बजट का प्रोविज़न, क्योंकि पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का कैपिटल इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता थी।
जी। जी। बिल्कुल।
दस हज़ार करोड़ रुपए डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में, पाँच हज़ार करोड़ रुपए ट्रांसमिशन के क्षेत्र में और जनरेशन के क्षेत्र में भी दस हज़ार करोड़।
जी।
ये इतना पैसा इंतज़ाम करना आसान काम नहीं था। मुझे ये बताते हुए प्रसन्नता है कि उन्होंने ये सारा इंतज़ाम किया अलग अलग स्रोतों से और पैसे की कमी के कारण काम रुकने नहीं पाया और एक अभियान चला और अंततः हम लोगों ने अटल ज्योति अभियान के माध्यम से ये जो काम शुरू किया, 2013 जनवरी से काम शुरू किया, छः सात महीने के अंदर हर ज़िले में जाके बड़े आयोजन करके अटल ज्योति अभियान के माध्यम से 24 घंटे बिजली की शुरुआत की।
हम्म हम्म।
तो ऊर्जा मंत्री के रूप में जो ये काम हुआ, बिजली कटौती का कलंक मिटाने का काम, वो मैं ये मानता हूँ कि मेरे लिए बहुत ही संतोष का विषय रहा।
हम्म हम्म। और एक और बात है कि आपको इसलिए भी जाना जाता है कि रीवा में एशिया का सबसे बड़ा जो सोलर पार्क है वो आप ही की देन है, क्योंकि शुरुआत आप ही ने करी और आज अगर देखा जाए तो विश्व में जो रीवा को पहचान मिली है वो भी इस सोलर पार्क की वजह से मिली है।
बिल्कुल, क्योंकि उस समय एक दौर था जब दुनिया इस बात के लिए मंथन कर रही थी, क्लाइमेट चेंज की जो समस्या है उसके समाधान के लिए दुनिया को आगे बढ़ना चाहिए। और आपको ध्यान होगा पेरिस में एक कॉन्फ्रेंस हुआ था, मोदी जी भी थे और सभी दुनिया के सभी देशों के प्रमुख थे। और मंथन के बाद रेजोल्यूशन पास हुआ था कि यदि पर्यावरण को बचाना है, जलवायु परिवर्तन की समस्या से आने वाली पीढ़ी को बचाना है, तो हमें थर्मल पावर स्टेशंस को कम करना चाहिए और रिन्यूएबल पावर को बढ़ावा देना चाहिए, जिसमें सोलर भी है, विंड भी है, इनको बढ़ाने की आवश्यकता है। और उसी समय मोदी जी ने संकल्प लिया था कि हम 2022 तक 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी का उत्पादन शुरू करेंगे, जिसमें एक लाख मेगावाट सोलर था। तो वो जो माहौल था उससे सभी को सोचने का मौका मिला कि इस दिशा में हम आगे बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से राज्य सरकार भी और केंद्र सरकार भी उसको पूरा सपोर्ट करेगी। मेरे दिमाग में शुरू से ही रहता था कि रीवा के पास जो गुड़ के पास बदवार की पहाड़ी है वो इसके लिए आइडियल लैंड है। इसमें ईश्वर की कृपा थी कि किसी चीज़ को कंसेप्चुलाइज करना और फिर उसको धरती पर उतार देना, इसके बीच में कई बाधाएं रहती हैं, कई हर्डल्स रहते हैं, लेकिन यदि जहाँ चाह होती है वहाँ पे राह को निकलना पड़ता है। तो राह निकलती चली गई और आज ये बन गया। और उसके बाद आज जब प्रधानमंत्री जी ने उसका उद्घाटन किया 10 जुलाई को, तो आपने देखा होगा कितने प्रसन्न थे वो।
जी बिल्कुल।
और इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है, इसकी जो बिजली है वो दो रुपये संतानवे पैसे थी। जब इसका बिड आया था तो उस समय वो दुनिया की सबसे सस्ती सोलर पावर थी।
तो सर यहाँ हम एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपसे और भी बहुत सी बातें करेंगे।
ये जगह तो इतनी नेचुरल हरियाली के साथ है कि यहाँ आने का मन बार-बार करता है।
The whole ambience is good. It's a wonderful place to be.
Bhopal के आसपास जगह इससे अच्छी कोई नहीं मिलेगी। गूगल पे सर्च करें रिजॉर्ट्स नियर भोपाल, तो नंबर वन चॉइस पे हरदम महुआ हाउस ही आता है आजकल तो।
दाल बाफले एंड चूरमा लड्डू, इसमें मज़ा ही अलग है और ये इतना प्यारा समा हो तो टेस्ट ऑलरेडी दुगना हो जाता है।
इतनी अच्छी फॉरेस्ट की जगह मैंने तो नहीं देखी इतने 65 years of my life. Wonderful place, everything wonderful.
Natural सब कुछ है, बहुत प्यारा एनवायरनमेंट है एंड लवली सराउंडिंग्स।
यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि जैसे हम स्वर्ग में बैठे हुए हैं।
Good food, good place and good hosts.
पहली बार आए हैं but very unique place.
Picnic spot तो बहुत ही सुंदर है और जिस प्रकार से उन्होंने बनाया है,
ऐसा लगता है यहीं आके रहो।
अच्छे से इन्होंने डेकोरेशन भी किया हुआ है।
बड़े दिनों बाद दाल बाटी चूरमा खाया, Rajasthani churma is specially very tasty.
Perfect place for a winter afternoon to spend.
खाने में मज़ा आया, खेल में मज़ा आया,
पूल भी अच्छा लगा। बाकी जो ये नेचुरल इन लोगों ने डेवलप किया है ये भी काफ़ी अच्छा लगा।
This place is super awesome, it's super fun. Told all my friends come visit, हमेशा आइए यहाँ पे, बहुत प्यारी रिसोर्ट है ये।
जगह बहुत अच्छी है, मतलब जा जाके एक एडवेंचरस हो जाता है कि आप अंधेरे में एडवेंचर कर रहे हो। That's very good.
Sir, break के बाद आपका फिर स्वागत है। सर, जैसे सोलर पार्क की वजह से रीवा को जाना जाता है, लेकिन अब वाइट टाइगर की क्या स्थिति है? क्योंकि वाइट टाइगर को क्या लोग भूलते चले गए?
नहीं, वाइट टाइगर को लोग उस समय नहीं भूले जब 40 साल वो वाइट टाइगर रीवा में नहीं रहा। और उसके बाद जब उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार महाराज मार्तंड सिंह जी ने वाइट टाइगर को पकड़ा, उसको लेके आए, फिर उसको बड़ा किया, फिर उससे बच्चे पैदा कराए, फिर वाइट टाइगर की संख्या बढ़ी, फिर वाइट टाइगर्स का इतने डिमांड बढ़ी कि अमेरिका और लंदन के लोगों ने यहाँ से वाइट टाइगर परचेज़ करके ले गए। उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थिति आ गई जब अंतिम बाघ की डेथ हुई तो टाइगर लेस हो गया, वाइट टाइगर लेस हो गया रीवा उन्नीस सौ छिहत्तर से। 2015 में हमने उद्घाटन किया बाद में। और मुझे याद है कि जब हम लोग कॉलेज में पढ़ते थे, चुनाव होते थे, तो चुनाव के भाषण में लोगों को हम लोग ये बोलते हुए सुनते थे कि हमको जिताइए, हम वाइट टाइगर वापस लाएंगे।
अच्छा।
इसका मतलब लोगों की भावनाओं से कितना जुड़ा हुआ ये विषय रहा। और ये मानते थे कि हमारा है, सारी दुनिया में यदि है तो हमारा है, हमारे यहाँ के वंशज के हमारे कारण सारी दुनिया में है। और जब मैं 2008 में वन मंत्री बन गया तो मेरे सामने वो पूरी पुरानी जो तस्वीर है वो पिक्चर की बात, फिल्म की बात मेरे नज़रों से गुजरने लगी कि वाइट टाइगर को रीवा में वापस लाना चाहिए, ये हमारी पहचान है और इससे टूरिज़्म भी बढ़ेगा और फिर वो पुराने दिन लौटेंगे कि विदेशी भी यहाँ पर आएंगे और वाइट टाइगर को देखने के लिए।
यहाँ एक बात मेरे जहन में आ रही है कि जैसे जब भी किसी को मंत्री पद मिलता है तो अपने एरिया में वो सबसे ज़्यादा काम करता है।
अपने एरिया में काम करना तो हर जनप्रतिनिधि की ड्यूटी है, करना ही चाहिए, लेकिन यदि आप प्रदेश के मंत्री हैं तो आपकी जिम्मेदारी है कि दूसरी जगह भी इस तरह के योजनाएं लाएं। तो उसको लाने में भी हम लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ा है। आपको ध्यान होगा नीमच में 135 मेगावाट का सोलर प्लांट का उद्घाटन मोदी जी मुख्यमंत्री थे, उनको बुला के कराया गया था। तो चीज़ों को हम लोगों ने पाइपलाइन में डाल दिया था। रीवा वाला तेज़ी से आगे बढ़ के और आज वो बन के तैयार हो गया, लेकिन उसी मॉडल को अंततः भारत सरकार ने बेस्ट मॉडल माना। रीवा के सोलर प्लांट को भारत सरकार ने रिकॉग्नाइज़ किया, जो उसका मॉडल था, जिसमें इवैक्यूएशन सिस्टम पूरा बना के तैयार करके हमने डेवलपर को ऐसी फैसिलिटी दी कि उन्होंने न्यूनतम रेट कोट किया।
जी, और इसीलिए वो रीवा से बिजली दिल्ली मेट्रो को दी जा रही है ना सर?
हाँ, दिल्ली 24% बिजली दिल्ली मेट्रो को जा रही है। और मोदी जी ने उद्घाटन के दिन अपने भाषण में कहा भी, रीवा की पहचान सफ़ेद बाघ और माँ नर्मदा के से अभी तक होती थी, अब इस सोलर प्लांट से देश और दुनिया रीवा को जानेगी और जब रीवा के लोग दिल्ली जाएंगे तो गर्व करेंगे ये ये मेट्रो दिल्ली की हमारी बिजली से चल रही है।
हम्म, जी जी।
तो इसलिए इस प्रोजेक्ट को लाने के पीछे जो उद्देश्य था कि रीवा वर्ल्ड मैप में आए, तो वाइट टाइगर सफारी के कारण भी और सोलर प्लांट के कारण भी।
कोरोना के बारे में बात करूंगी। जैसे आपने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया था कि जो रीवा के भाई बंधु जो मुंबई में फंसे थे और सोनू सूद से आपने ये कहा था कि वहाँ से हमारे रीवा के भाई बंधुओं को यहाँ वापस पहुँचाने में मदद करें। ये आपका बहुत अच्छा इनिशिएटिव था, लोगों ने उसकी तारीफ भी की, लेकिन जो राजनीतिक गलियारों में आपको बड़ा कंट्रोवर्सी में लाके खड़ा कर दिया, इस बारे में आपका क्या सोचना है?
देखिए, राजनीतिक गलियारों में उन्हीं लोगों ने कंट्रोवर्सी में लाने की कोशिश की जो लोग कुछ नहीं कर रहे थे। वो कमरे में बंद थे और अंदर से ही बातें कर रहे थे। फील्ड में ना तो वो जा रहे थे, ना उनका किसी से संपर्क था, ना उनसे कोई मदद मांग रहा था, क्योंकि वो चूँकि मदद करने की स्थिति में नहीं थे। कोरोना काल के दौरान मैंने विंध्य के जो लोग भी थे, चाहे वो रीवा में रहे हों, चाहे वो मुंबई में रहे हों, चाहे वो गुजरात में रहे हों, चाहे गोवा में रहे हों, चाहे इंदौर में रहे हों, भोपाल में रहे हों, सभी से मेरा बहुत ही सतत संपर्क स्थापित हो गया था, क्योंकि हम लोग सब लॉकडाउन में थे, स्वाभाविक है, सभी फ़ोन रिसीव करते थे और तुरंत उनकी समस्या को फॉरवर्ड करते थे। मुंबई में भी करीब पाँच ट्रेनें आई और वहाँ से जो लोग भी थे हम लोगों ने सब टाई अप कराया। यहाँ जो अधिकारी नियुक्त किए गए थे उनसे उनकी सूची हमारे मोबाइल में आती थी, हम उनको फॉरवर्ड करते थे। मुख्यमंत्री जी ने व्यवस्था कर दी थी, उन सब का रजिस्ट्रेशन हो जाता था, ट्रेनें जाती थी, उनको बैठाती थी और ले आती थी। करीब एक सौ अड़सठ लोग ऐसे रह गए थे जो उस पांच ट्रेन आने के बाद भी नहीं आ पाए थे। तो ये तो एक दौर चल रहा था, उस समय तो मदद करने के अलावा और कुछ दिख नहीं रहा था। लोग जिस प्रकार से फंसे थे, ये लगता था कितनी जल्दी किसके माध्यम से कौन सी मदद कर दें। तो जब हमारे लोगों ने कहा कि आप उनको बोल दीजिए, तो हमने जब ट्वीट किया, मुझे खुशी है कि ट्वीट का रिस्पॉन्स जो है सोनू सूद जी ने बहुत तत्काल दिया और उनके लोग उनके पास पहुंच गए और उनके धन्यवाद आने लगे कि साहब हो गया अरेंजमेंट, कल सुबह हम लोग निकल रहे हैं।
हम्म। जी। जी।
तो चूँकि वो उस काम में लगे हुए थे, जबकि वो वास्तव में जो आपने शुरू में कहा ना कि उसकी आम जनता में बड़ी सराहना हुई, क्योंकि आम जनता तो ये चाहती है कि यदि आप सक्षम हैं, आपको हमने विधायक बना दिया है, तो आप शासन से भी मदद कराएं, व्यक्तिगत मदद भी करें, और यदि कोई सक्षम आदमी कुछ मदद कर रहा है तो उनको भी बोल दें।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। और सर जो आपने ट्वीट किया था उसका उन्होंने ये भी जवाब दिया कि मैं जब रीवा आऊँगा तो मैं पोहा खाऊंगा, तो पोहा तो मालवांचल की डिश है, तो आप विंध्य की कौन सी स्पेशल डिश उन्हें खिलाएंगे अगर वो यहाँ आते हैं सोनू सूद जी?
नहीं, रीवा में पोहा भी काफ़ी चलता है, लोकप्रिय है, लेकिन उसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ें हैं। रीवा विंध्य के जो व्यंजन हैं उसके सामने अन्य सारे व्यंजन फीके हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
वहाँ पे इंद्रहर की कढ़ी बहुत फेमस है और इस प्रकार की कई चीज़ें हैं।
हम्म।
मैंने कहा था कि विंध्य महोत्सव हम करते हैं और बहुत सेलिब्रिटीज़ रीवा में आते हैं।
हम्म, हम्म।
हम लोग रिश्ता निभाना जानते हैं।
जी।
अब आप देखिए, राज कपूर जी की शादी रीवा में हुई थी।
जी।
राज कपूर जी की शादी रीवा में होने के बाद राज कपूर जी ने रीवा से अपना रिश्ता इस प्रकार से निभाया कि कई पिक्चरों में उन्होंने रीवा का नाम लिया।
हम्म। जी।
आ पिक्चर में उन्होंने ट्रेन से उतरे और तांगे वाले से कहने लगे मुझे रीवा ले चलो, मुझे रीवा ले चलो। तो हम लोग तो यदि किसी ने हमारे साथ अच्छा किया तो हम उसको लौटाते हैं।
जी।
तो आप देखिए कितने वर्षों के बाद हमने एक ऑडिटोरियम बनाया रीवा में, तो उसी जगह पे बनाया जहाँ राज कपूर जी की शादी हुई थी और उसको हमने कृष्णा राज कपूर ऑडिटोरियम नाम दिया। तो रीवा से उनका जो नाता था, मैंने उसके उद्घाटन के समय यही कहा था कि रीवा वाले सिर्फ रिश्ते बनाते नहीं हैं, रिश्ता निभाना भी जानते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो इसलिए यदि उन्होंने हमारे लोगों की मदद की है तो उनका पूरा स्वागत होगा।
जब विंध्य प्रदेश एक अलग राज्य था और बाद में जब हमें स्वतंत्रता मिली उसके बाद उसका Madhya Pradesh में मिला, उसके बाद भी उसके कई टुकड़े हो गए। तो इस दौरान रीवा में जो डेवलपमेंट होना था वो बहुत धीमी गति से हुआ। अब अगर हम कहें कि अब उसमें शुरुआत हुई है तो क्या कारण रहा है कि इतना धीमी गति से रहा?
नहीं, विंध्य विकास के मामले में बहुत पीछे था, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि प्रदेश के बजट का जो हिस्सा विंध्य को मिलना चाहिए था उसके लिए जो लड़ाई लड़नी चाहिए, जो प्रयास होने चाहिए, वो किए नहीं जाते थे।
जी।
और लोग ये मानते थे कि विंध्य सिर्फ राजनीति का अखाड़ा है, इनको विकास नहीं चाहिए, ऐसी धारणा बन गई थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
धारणा ऐसी बन गई थी कि जब मैं पहली बार विधायक बना और रीवा में विकास के लिए योजनाओं की बात करता था तो यहाँ लोग ये भी कहते थे कि वहाँ से आप काम वाम तो कुछ होगा नहीं, आप क्यों परेशान हैं, वहाँ वर्क कल्चर ही नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
तो एक बहुत ऐसा षड्यंत्र मुझे लगा कि विंध्य के साथ हो रहा है और इससे विंध्य के हिस्से को इधर उधर डाइवर्ट किया जा रहा है और ये आने वाली पीढ़ी के लिए बड़ी ख़तरनाक चीज़ है।
जी।
तो हम लोगों ने संकल्प लिया कि नहीं, विंध्य को विकास के मामले में यदि रीवा संभागीय मुख्यालय को लोग ये कहने लगे थे कि देखने में तहसील की तरह भी नहीं दिखता, भले संभागीय मुख्यालय है, तो हम लोगों के दिलों में ये बात तीर की तरह चुभती थी।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और ये हुआ कि नहीं, इसको आगे बढ़ाएंगे। बाण सागर की योजना बंद पड़ी थी, उसको पैसा नहीं मिलता था। मुख्यमंत्री जी के सामने इस बात को रखा गया कि बाण सागर हज़ार काम के बराबर है, इसको आप कर दीजिएगा तो विंध्य में काफ़ी परिवर्तन आ जाएगा, आर्थिक समृद्धि हो जाएगी, धरती से दौलत पैदा होगी।
जी।
उन्होंने उसमें बहुत कोऑपरेट किया, हर पंद्रह दिन में मॉनिटरिंग की, बाण सागर बन गया, सिंचाई की नहरें बन गई। आज तीन लाख एकड़ से ज़्यादा में लोग ट्यूबवेल के पानी से सिंचाई नहीं करते, नहर के पानी से करते हैं।
जी, जी।
और उससे आर्थिक क्रांति आ गई, उसी से बाज़ार की तस्वीर बदलने लगी, नए नए शॉपिंग मॉल बनने लगे, दुकानें बनने लगी, पर कैपिटा इनकम लोगों की बढ़ गई, खर्च करने की क्षमता किसानों की बढ़ गई। तो उससे रीवा को लोग कहने लगे कि अब रीवा बदल रहा है। इस बीच में फोर लेन की सड़कें, हम लोगों को हमेशा लगता था कि क्या फोर लेन की सड़कें सिर्फ भोपाल इंदौर के बीच में ही बनेगी, क्या रीवा से जबलपुर के बीच में नहीं बन सकती?
जी।
रीवा से सिंगरौली, रीवा से बनारस, रीवा से इलाहाबाद, रीवा से सतना के बीच में फोर लेन की सड़कें क्यों नहीं बन सकती? हमने क्या अपराध किया है?
हम्म, हम्म, हम्म।
हम लोग दिल्ली से हरिद्वार जाते थे उस ज़माने में, आज से पच्चीस साल पहले फोर लेन की सड़क बनती हुई देखते थे चंडीगढ़ की, तो लगता था आखिर हम लोगों ने क्या कमी है, ये क्यों नहीं हो सकता? टू लेन की सड़कें भी हमारे यहाँ गड्ढों के अलावा कुछ नहीं रहता था, और आज बाहें फैलाई हुई फोर लेन की सड़कें वहाँ के विकास की कहानी बता रही है। तो इसलिए अब तेज़ी के साथ हम आगे बढ़े हैं कि विकसित क्षेत्र के लोग ये कहने लगे हैं कि यदि रीवा में विकास की गति यही रहेगी तो कहीं ऐसा ना हो कि इंदौर भोपाल को पीछे करके रीवा उससे आगे निकल जाए।
तो लगता है हम इसको ज़रूर देखेंगे रीवा को इतना आगे बढ़ते हुए। लेकिन आखिरी में एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगी कि जैसे श्रीनिवास तिवारी जी को कहा जाता था वाइट टाइगर, ये उपमा दी जाती थी, तो आपको वहाँ पर क्या उपमा दी जाती है जिससे
अब ये तो लोग ही लोग ही बता पाएंगे, मैं क्या बता सकता हूँ। मुझे इस बात की खुशी है कि जब कोई कहता है रीवा में तो पहचान ही में नहीं आ रहा है, रीवा का आदमी जो पंद्रह साल से रीवा से बाहर था और अब रीवा जाता है तो कहता है कि ये तो चमत्कार हो गया, ये तो रीवा पहचान ही में नहीं आ रहा है।
जी।
फोर लेन की सड़कें बन गई हैं, फ्लाईओवर्स एक बन गया है, दो दो फ्लाईओवर बन रहे हैं, बाईपास बन गई, रिंग रोड बन गई, रेलवे लाइन का काम चल रहा है, सिंचाई की नहरों में पानी दिख रहा है।
जी।
रीवा में कहीं से एंटर करो, इलाहाबाद तरफ से आओ तो नहर में पानी भरा है, सतना तरफ से आओ, जबलपुर तरफ से आओ तो नहर में पानी भरा हुआ है।
हम्म, हम्म।
तो इस परिवर्तन को देख के रीवा के लोग बड़े खुश होते हैं।
आप हमें नहीं बता पाए कि आपको किस उपमा से लोग वहाँ पहचानते हैं रीवा में, लेकिन हम आपको बता दें कि आपको वहाँ विकास पुरुष के नाम से जाना जाता है रीवा में। तो सर यहाँ हम इस प्रोग्राम को विराम देते हैं। आपसे बहुत सी बातें की, बहुत सी बातें आपसे जाना कि आपने रीवा के लिए क्या-क्या किया और देश और दुनिया में रीवा का नाम रोशन किया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे किसी और नई शख्सियत के साथ। तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।